फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे ट्रांसपेरेंट net blouse और इसे हम बनाएंगे प्रिंसेस कट पर 34 साइज़ का बनाएंगे। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा। तो यहाँ पर लाइनिंग ली है हमने 80 सेंटीमीटर और Main Fabric भी हमने यहाँ पर 80 सेंटीमीटर लिया है। इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग पर करेंगे। तो blouse की जो टोटल लेंथ है वो हमें 14 इंच रखनी है। 1 इंच प्लस किया है मार्जिन के लिए 15 इंच लिया है। शोल्डर लेना है हमें 7 इंच, इसे हम बोट नेक के अकॉर्डिंग बनाएंगे। और आर्मोल लेना है 6.5 इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 8.5 इंच। 2 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। वेस्ट है हमारी 28, उसका फोर्थ पार्ट 7 इंच लेना है, 2 इंच मार्जिन के लिए और 1 इंच टक्स के लिए। यहाँ से हम लाइन को ड्रॉ करेंगे और 1 इंच से आर्मोल की साइड गोलाई देनी है। तो ये हमने बैक पार्ट की मार्किंग की है और अब हम फ्रंट पार्ट की मार्किंग करेंगे। आर्मोल लेना है 6.5 इंच, चेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है 8.5 इंच, फ्रंट पार्ट है तो 2.5 इंच प्लस करना है मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ लेनी है 15 इंच और साइड से लाइन को ड्रॉ कर लेना है। 1 इंच टक यहाँ पर नीचे के साइड टक्स के लिए मार्किंग करनी है और 1 इंच से आर्मोल की साइड गोलाई देनी है। कटिंग करेंगे इसकी। कटिंग कर ली है। ये हमारा बैक पार्ट है और ये हमारा फ्रंट पार्ट है। तो फ्रंट पार्ट पर हम प्रिंसेस कट की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ से हमें 3.5 इंच पर मार्किंग करनी है। टक्स पॉइंट लेना है हमें 10 इंच पर, तो 10 इंच पर हम मार्किंग करेंगे और स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। यहाँ पर हमें प्रिंसेस कट की मार्किंग करनी है। टक्स की मार्किंग करेंगे, एक साइड से हमें हाफ इंच लेना है और दूसरे साइड से हमें 1 इंच लेना है। लेंथ में हम इसे 2 इंच लेंगे और यहाँ पर टक्स का शेप देंगे। कट करेंगे इसे। तो देखिए प्रिंसेस कट की मार्किंग कट कर ली हमने और Main Fabric पर भी कट कर लेना है। Main Fabric पर कट किया, स्लीव्स कट करने के लिए आर्म होल को मेज़र करना है। तो देखिए हाफ इंच शोल्डर को स्टिच करने के लिए छोड़ देना है, बाकी जो आर्म होल है उसे हमें मेज़र करना है। तो देखिए 8.5 इंच आ रहा है। अब यहाँ पर देखिए मैंने 4 फोल्ड फैब्रिक रख लिया है इस तरीके से और स्लीव्स जो उसकी टोटल लेंथ लेनी 5 इंच रखनी है। 1 इंच प्लस किया मार्जिन के लिए, 8.5 इंच पर मार्किंग की स्लीव्स के लिए। यहाँ से हम 2.5 इंच पर मार्किंग करेंगे और स्लीव्स का शेप देंगे।
पफ स्लीव्स बनाएंगे तो यहाँ पर मैं 8 इंच एक्स्ट्रा ले रही हूँ। अगर आप चाहें तो यहाँ पे 5 इंच भी एक्स्ट्रा ले सकते हैं, लेकिन मेरे यहाँ पर फैब्रिक है तो मैंने यहाँ पर इसे 8 इंच लिया है, जिससे ज़्यादा पफ आ जाएगा तो वो ज़्यादा अच्छी लगेगी। देखिए इस तरीके से हमने इसे कट कर लिया और अब हम इसे स्टिच करेंगे। तो जो Main Fabric है उसे रॉन्ग साइड पर रखना है, उसके ऊपर लाइनिंग रखते हुए हमें इसे चारों साइड से स्टिच करना है। इसका जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट करेंगे। दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच कर लिया है। और देखिए नेक की विड्थ हम यहाँ पे 5.5 इंच ले रहे हैं। नेक की लेंथ भी हमने यहाँ पे 5.5 इंच ली है। एक बॉक्स बनाते हुए यहाँ पे हमें नेक की मार्किंग करनी है इस तरीके से और इसे हमें कट करना है। कट कर लिया है इसे हमने और अब हम पेपर पेस्टिंग लेंगे और उस पर मार्किंग करेंगे। तो देखिए इस तरीके से एज it is रखना है और नेक की हमें एज it is marking कर लेनी है। कट करेंगे इसे, साइड से 1 इंच एक्स्ट्रा लेते हुए इसे कट करना है और इसे Lining Fabric पर हमें पेस्ट करना है। तो देखिए यहाँ पे पेस्ट कर लिया, साइड से इसे फोल्ड भी कर लिया है। अब यहाँ पे नेक पर इस तरीके से रखना है और इसे स्टिच करना है। कट लगा लेना है पूरे ही नेक पर और इसे पलट लेना है। पलटकर हम एक स्टिच करेंगे साइड से। तो देखिए नेक को स्टिच कर लिया है और इसके ऊपर नेट फैब्रिक इस तरीके से रखना है और साइड से स्टिच करना है। स्टिच कर लिया, एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लिया है। अब इसको इस तरीके से फोल्ड करना है और नेक की कटिंग करेंगे। तो पहले हमें यहाँ पे अच्छे से पिन अप कर लेना है ताकि दोनों ही जो पार्ट्स है वो बराबर आ जाए। अब यहाँ पर हमें 1.5 इंच पर मार्किंग करनी है। तो सभी साइड 1.5 इंच पर मार्किंग कर ली है और अब हम इसे कट करेंगे। तो देखिए इसे हमने कट कर लिया है।
और यहाँ पर हमने क्रॉस में पट्टी कट की है Net Fabric की। इसे फोल्ड करते हुए नेक पर हमें स्टिच करना है। पूरे ही नेक पर हमें कट लगाना है और एक स्टिच हमें पट्टी के ऊपर से करना है। पट्टी को अंदर की साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। तो नेक हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो गया है और साइड के जो प्रिंसेस कट के पार्ट है वो हमें यहाँ पे स्टिच करना है। दूसरा पार्ट भी सेम इसी तरीके से स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिए। नीचे के साइड इसमें पट्टी लगानी है। पट्टी की विड्थ हमने 1.5 इंच रखी है। एक स्टिच पट्टी के ऊपर से कर लेना है और पट्टी को अंदर के साइड फोल्ड करते हुए एक स्टिच और करेंगे। तो देखिए पट्टी लगाकर कंप्लीट कर लिया है इसे हमने। और आर्मोल की साइड पर हाफ इंच की गोलाई देनी है, जो कि हम प्रिंसेस कट में बाद में ही कट करते हैं। तो फ्रंट पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। अब देखिए यहाँ से हमें नीचे के साइड से बैक पार्ट है, नीचे के साइड से थ्री इंच पर मार्किंग की है और आर्मोल की साइड से हमने फाइव इंच पर मार्किंग की है। इस तरीके से शेप देना है इसे और कट करना है। नेक की विड्थ हम यहाँ पे फोर इंच ले रहे हैं। नेक की लेंथ हमने यहाँ पे टू पॉइंट फाइव इंच ली है। इस तरीके से राउंड शेप दिया हमने। और अब देखिए यहाँ पर हमें टू इंच पर मार्किंग करनी है और यहाँ से हम थ्री पॉइंट फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे। इस तरीके से शेप दे देना है और इसे कट करना है। ये देखिए हमने इसे कट कर लिया है। Net Fabric पर भी हमने इसी तरीके से कट किया। देखिए यहाँ पर हमें दोनों साइड से इसे स्टिच कर लिया है और पेपर पेस्टिंग पर इसका नेक जो है वो कट कर लिया है। तो इस तरीके से रखना है और इसे स्टिच करना है। तो जो पेपर पेस्टिंग पर हमने नेक कट किया है, जिसे हमने फ्रंट में स्टिच फ्रंट में रखते हुए किया था, वैसे ही हमने बैक पार्ट का भी किया है। और यहाँ पर हमें कट लगा लेना है पूरे ही नेक पर।
और इसको इस तरीके से फोल्ड करते हुए स्टिच कर लेना है। तो स्टिच कर लिया हमने इसे। अब ये जो वाला पार्ट है, क्रॉस में हमने पट्टी कट की है नेट फैब्रिक की, तो नेक पर हमें इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। पूरे ही नेक पर कट लगाना है। एक्स्ट्रा जो पट्टी है उसे हम कट करेंगे। फैब्रिक जो है उसको कट किया। ऊपर से यहाँ पर हमें पट्टी के ऊपर से स्टिच करना है और ये जो गोलाई है वहाँ पर हमें एक दो कट लगा लेना है इसमें और एक स्टिच हमें पट्टी के साइड से इस तरह से फोल्ड करते हुए करेंगे। सेम इसी तरीके से जो ऊपर वाला नेक है उसे भी हमें इसी तरीके से कट स्टिच कर लेना है। तो देखिए इसे हमने यहाँ पर स्टिच कर लिया है और यहाँ पर अब हम इसे स्टिच करेंगे। तो देखिए इस तरीके से हमें रखना है इसे और यहाँ पर हमें इसे स्टिच कर लेना है। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड से भी हमने स्टिच कर लिया है इसे और यहाँ पर हमें बैक टक्स लगा लिया है। बैक टक्स की जो लेंथ है वो हमने 3.5 इंच रखी है और आपको इस तरीके से पट्टी को कट करना है और यहाँ से इसे जॉइंट कर लेना है। और जिसे हमने फ्रंट में पट्टी लगाई थी सेम वैसे ही हम यहाँ पर पट्टी लगाएंगे। तो देखिए पट्टी को हमने यहाँ पे लगा लिया है और अब हम स्लीव्स कट स्लीव्स की जो स्टिचिंग है वो करेंगे। तो देखिए थ्री इंच पर हमने यहाँ पे कट लगाया साइड में और इसमें प्लेट्स लगा लेनी है हमें। छोटी छोटी प्लेट्स हमें यहाँ पे पूरी स्लीव्स में लगानी है और थ्री इंच हमने इसको प्लेन छोड़ा है और बाकी जो फैब्रिक है उस पर हमें इस तरीके से प्लेट्स लगा ली है। अब सेम इसी तरीके से दूसरे साइड पर भी हमें प्लेट्स लगा लेनी है।
तो देखिए प्लेट्स को हमने लगा लिया है यहाँ पे। और अभी नेट फैब्रिक की हमने 1.5 इंच की ये पट्टी ली है, इसको नीचे की साइड रखना है और जो स्लीव्स है उसे हमने राइट साइड पर रखा है। इस तरह से इसे स्टिच करेंगे। जो पट्टी है उसे हमने स्लीव्स के रॉन्ग साइड पर स्टिच किया और अब फ्रंट साइड पर इस तरह से करते हुए फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। ये देखिए हमने इसे स्टिच कर लिया, स्लीव्स कंप्लीट हो गई है हमारी। और भी यहाँ पर हम शोल्डर को स्टिच करेंगे। दूसरा शोल्डर भी स्टिच कर लिया, सेंटर पर स्लीव्स को रखते हुए हम इसे स्टिच करेंगे। दूसरे साइड से भी इसी तरीके से स्टिच करना है। और दूसरी स्लीव्स भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। तो दोनों स्लीव्स स्टिच कर ली है, सेंटर पर पिनअप करते हुए साइड से हम इसे स्टिच करेंगे। एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है साइड का उसे हमें कट करना है। देखिए अब इसको उल्टा करना है और साइड से एक पैर का मार्जिन रखते हुए स्टिच करना है। तो देखिए यहाँ पर साइड में हम हुक लगाएंगे, तो जिस साइड आपको हुक लगाना है वहाँ पे आपको फिटिंग के लिए स्टिच नहीं करना है, आपको उसको ओपन ही रहने देना है। तो यहाँ पर मैंने वन साइड से ही इसे स्टिच किया है और ये सेंटर है हमारा। सेंटर से हमें चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करनी है। फोर्थ पार्ट है हमारा 8.5 इंच। यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है। तो देखिए हमने यहाँ पे मार्किंग की, ये ओपन साइड है तो यहाँ पर हम 2.5 इंच तक इस तरह से मार्किंग कर ली है हमने। और स्लीव्स राउंड है हमारा 12 इंच, तो उसका हाफ लेना है 6 इंच। 6 इंच पर हम मार्किंग करेंगे और 2.5 जहाँ तक हमने मार्किंग की है वहाँ तक हमें इसे स्टिच करना है।
साइड का जो एक्स्ट्रा है उसे फैब्रिक को बराबर कर लेना है कट करके। दूसरे साइड से भी हम इसे स्टिच करेंगे। और देखिए यहाँ पे जो हमको हुक आई की पट्टी लगानी है वहाँ पर हमने इस तरीके से फोल्ड करना है, जिसे हम कुर्तियों की चौक बनाते हैं सेम वैसे ही हमें यहाँ पर स्टिच करना है इसे फोल्ड करते हुए। तो देखिए यहाँ पर हमने इसे स्टिच कर लिया है और आई की पट्टी लगानी है हमें यहाँ पे। तो देखिए इस तरीके से 2.5 इंच की पट्टी ली है, इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और स्टिच करेंगे। ये देखिए हमने इसे स्टिच कर लिया है। अब ये जो पट्टी लगाएंगे वो हमें बैक साइड पर लगानी है। तो इस तरीके से बैक साइड पर रखते हुए हमें इसे स्टिच करना है। इसको इस तरीके से रखते हुए फ्रंट साइड पर भी थोड़ा सा स्टिच करेंगे। तो देखिए एक्स्ट्रा पट्टी ये कट करना है। इस तरीके से फोल्ड करते हुए आपको यहाँ पे हैंड स्टिच करना है। यहाँ पर आपको आई लगानी, दूसरे साइड हुक लगाने हैं। तो फ्रेंड्स हमारा ये डिज़ाइनर ट्रांसपेरेंट net blouse बनकर कंप्लीट हो गया है। तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन के बटन ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.